एलो अच्छो कैसे वाव सभी स्वागत आपके प्याइए चैनल दा फिजिस किलासिज में आज हम जो टोपिक पढ़ेंगे डाइमेंशनल एरासिस का सेकिंड लेक्चर हम आज स्टाडी करेंगे जिसके अंदर हम डाइमेंशनल फॉर्मुले की यूजिज पढ़ेंगे डाइम इसलिए छोए वह किस काम आते हैं और उनका क्या चुझ होता है यहाँ से देखेगा उससे पहले हम एक च्योटा उवाव होमयजीनिति कि या वह लीभ आप सबस्क्राइब कर सकते हो जीच है इसे कि मैं माल लेता हूं मेरे पास दे रखी है मैं किसी स्पीड से चल रहा हूं मेरे पास स्पीड दे रखी है थ्री मीटर पर सेक्ड लेते हैं ओके और मैंने डिस्टेंस कवर किया और कि सी वह पाइफ मीटर हो तो मैं ज़ने तो में कहूं कि यहां से यहー से स्पीड और मैं यह से फॉर्मूला बनाता हूं जिस फॉर्मूले में स्पीड पलस डिस्टेंस दोनों एड हो रहे हो यानि कि 3 पलस 5 यानि कि स्पीड के अंदर मैंने डिस्टेंस को एड कर दिया तो पेटा ये बिल्कुल गलत तरीका है ऐसे आप कभी भी नहीं कर सकते हो इसका मिनिक क्या समझाना चाहरा हूं मैं समझगा त्यान से इसका मिनिक यह है कि 3 के अंदर 5 एड नहीं हो सकता 3 के अंदर 5 तभी एड हो सकता था जब 5 भी डिस्टेंस स्पीड होता सोरी स्पीड कि स्पीड ही होता है यहां पर आपके पास speed of first person and speed of second person दोनों add हो सकते हैं यह सई तरीका है यानि कि कह सकते हो कि जब भी आप total करना चाहते हो या subtract करना चाहते हो किसी भी चीज़ को physics के अंदर तो पिटा आपने हमेशा same nature की quantity को ही add या subtract करना है multiply आपको इसी भी quantity कर सकते हो और एड्जांपल जैसे कि मैं वेलोस्टी का फॉर्मॉला लिखता हूं तो वेलोस्टी होती है displacement अपोर में टाइम देखिए displacement अदर quantity है और इस टाइम एक अलग quantity है तो दोने इन दूसर क्या कर रहे हैं डिवाइड करते हैं अगर टाइम को इदर ले आते हैं तो वेलोस्टी इन्टू में टाइम इस इक और तो क्या होगा displacement तो पेटा देखिए यहां पर वेलोस्टी और टाइम बोनों आपसे multiply हो रहे हैं अलग physical quantity और यह अलग physical quantity है तो वेलोस्टी और टाइम यहां पर कि अगर्जानीट की हो सकती है मुल्टी प्लै भी हो सकती है लेकिन कभी इदर अलग नेचर की है सोरी हो सकती है बढ़ा समयागी बात यहां से थो मैंने छोटा सा यहां पर मिल लिखा हुआ है न्हें यहां पर मैं लिखा हुआ है यहां पर बैसे सी पलसटी Easter है किसा- cent carbon भी खा हुआ है यह कोई फीजिकल क्वांटिक इसको नाम देता हूं मालोई स्पीड है ठीक है और यह फॉर्मूला बिल्कुल करेक्ट है यह मान की चलते पर दिल के लिए कुछ कुछ भी फॉर्मूला हो सकता है मैं अगर्ण भी फिल्ट इस प्रफनेट जुडता हूं तो तुम्हारे हिसाब से भी क्या होगा होगा यूद्श मैं संजाने कर रहा हूं छीक है पैटा तो यही इसी चीज के ऊप़र इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल हो होमोजिनेटी ठीक है आप देखिएगा हम इसके उपर कुछ नुमेरिकल्स करते हैं नुमेरिकल में क्या चीज हमारे सामने आएगी देखिएगा बेटा द्यान से समझेगा आप लोग माल लेते हैं एक फोर्मुला लिखा हुआ है आपके पास वी इकोल स्टू एट पलस बी टी कोई भी फोर्मुला है फिशिस के अंदर ऐसे तो पितरा बहुत सारे फोर्मुले आएंगे लेकिन माल लेते होड़े कोई फोर्मुला है हमारे पास और इसने कहा दिया कि यह जो है यह स्पीड है कि यह नहीं पता क्या है बी पे नहीं जानते ही यहां पर टाइम है तो आपसे कह दें कि एका और बी का डाइमेंशनल फोर्मुला बताईए क्या होगा एका और बी का डाइमेंशनल फोर्मुला बताईए क्या होगा तो बिटा यह और बी का डाइमेंशनल फो वैलोस्टी है तो यह भी सी होगी पूरा भी वैलोस्टी ही भी होगा यह एखित अजो वही होगा जो वेलोस्टी का था तो फोर्मुला फोर्मूला यही हो गया लेकर तो सबस्द्रों sous टेंट आपको शलते हैं कि घया मैंशोंसनलक तो वह वह जोते हैं कि टायमंशोंस्क्त एक फॉर्मूला ओफ कि ब् dumb टि का डाइमंशों फोर्मूला डाइमंसCharम करो कि तो सेब बिदो कि इदर क्या होगा M1 एंजिरो एलवन टी माइनस वन ओके अच्छा टी यहां पर टाइम है तो टाइम का टाइम का होगा टी जो इदर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा तो टी वन लिख लेंगे तो टाइमेंसनल फॉर्मुला वी आ गया आपके पास यह तो यह सब्सक्राइब करते हैं यहां दीजेगा एक प्रशन और कर लेते हैं इसी के ऊपर कि देखिए माल लीजी आपके पास कोई क्वांट्री दे रखिए है ए आर स्केयर एक्स और आप से कहते हैं कि फाइंड डाइमेंसनल फॉर्मुला ओव एक्स वैसे रफ इतना क्वेश्चन दिया हुआ पता है नहीं हुआ कि आर क्या है आर यहां पर बताया हुआ है आर डि इसी दियो कहता है कि एक्स जो यहां पर लिखा हुआ इसका डाइमेंसनल फॉर्मुला बताईए तो पीटा एक बात याद रखना हमेशा कई आपके पास फॉर्मुले आएंगे जिनमें पावर भी कुछ ऐसी दी होगी तो पावर का कभी डाइमेंसनल फॉर्मुला नहीं हो होगती है बिटा यहनिकि यह कह सकते हो डाइमेंसनल फॉर्मुला ओफ आज स्केर एक्सल इसी को फूर्मुल्स को एम नोट पीड़ नोट यहां पर आप स्केर डिस्टेंस है लिए कि चलते हम ल स्केर वह इदर आ जैगा एक्स यांवल नोट टी नोट तो यहां से ल्ट नीचे डिवाइड में जाएगा तो यहां से M0 L-2 हो जाएगा तो पर जाके पावर माइनस नहीं तो डाइमेंशनल फॉर्मुला ओफ एक्स बीटा आपका यह आगा है क्लियर सभी को यह चीज़े ओके अब बेटा हमने कहा था स्टेप लेक्टर के स्टार्टिंग में कि आज हम डाइमेंशनल के यूजिज पढ़ेंगे या अप्लीकेशन ओप डाइमेंशनल आज हम पढ़ेंगे तो उसी टोपिक के ओपर आते हैं छोटा दा प्रिंसिपल था य हाँ तो बच्चों फस्ट अप्लीकेशन है हाँ जाम पढ़ेंगे कि अप्लीकेशन ओप डाइमेंशनल आज जिसमें फस्ट अप्लीकेशन होगी से चैक टूशी इक्वेशन इस गरेक्ट इस निखलेडा इफ इक्वेशन इज गरेक्ट यानि कि यह कह सकते हो कि क्या हमने क कोई फोर्मूला जो जनरेट किया है उसकी एक्वेशन करेक्ट है या नहीं है सबसे पहले बात करते हैं जैसे कि माहां लेते हैं स्पीड इंटू टाइम स्पीड को भी से नौट कर लिया distance is equal to speed into time होता है आप सभी को यह formula पता है तो क्या यह formula बिल्कुल सही है या नहीं है यह check करना है तो क्या करते हैं सबसे पहले left and side लेके चलते है speed, sorry distance s क्या है यह यह आपन s किसके लिए लेके चल रहे हो distance के लिए v क्या है speed t क्या है time तो यहां से आपके पास क्या आएगा देखिएगा distance का dimensional formula dimensional formula of distance यानि कि s, s का dimensional formula क्या होगा बिटा l1 कि क्या बिटा l1 होगा अब हम right hand side की बात करते हैं तो dimensional formula of vt vt का dimension formula क्या होगा v क्या है speed speed के लिए क्या लेके चलते हैं बिटा m0 speed यानिक velocity l1 t-1 और t क्या होगा t1 तो यहां से बिटा इसको solve करेंगे तो क्या आएगा m0 l1 t0 dimension formula of left hand side और right hand side का dimension formula क्या आगे same है देखो बिल्कुल इसका भीनिंग एक्वेशन बिल्कुल करेक्ट ती बिल्कुल असान साथ आए आप देखिए next ज़ो टोपीक है नेक्स करते हैं इक्वेशन और लेके चलते हैं इक्वेश्टन आपका पर्सटों करते हैं बेटा इक्वेशन दीवीई हैं आपके पास पी इक्वल्स टू फोर्टी बाई आर अब आप सोच रहोंगे एक्वेशन कहां से आई है पिटा यह आप जब प्रस्टू की फिजिक्स पढ़ो गे ना तो यह एक्वेशन आपके सामने कई बार आएगी सर्फ तैसल मतलो सिरफ आज यह चैक करना सी करें हैं कि क्या हम यह एक से पी है सर्फेस टेंशन और आख और विक्टा आख जो है यहां पर वह रेडियस है अब रहे हैं तो यह काम करते हैं सबसे पहले हम यहां पर लेफ्ट अंड साइड की left and side का dimensional formula लिखते हैं left and side का dimensional formula ध्यान दीजिएगा left and side dimensional formula of pressure pressure जो है left and side का dimensional formula क्या होगा बैटा pressure का जो formula होता है force upon area होता है पता है आपको तो force का क्या होता है M1 L1 T minus 2 area क्या होता है L square तो यहां से dimensional formula of pressure क्या आ गया बताना यहां से solve करके यह तो dimensional formula of pressure होता है M1 L-1 T-2 अब हम right and side का dimensional formula लिखालते हैं dimensional formula of 4 T by R इसका dimensional formula लिखालते है तो 4 तो एक dimensionless quantity है पिटा जितनी भी constant quantity होती है सब dimensionless होते है T surface tension surface tension को बोलते हम force upon length तो यहां से और नीचे क्या है radius R तो R और लिखने दी इसका dimension formula आपने लिखना है यहां पर लिखिए क्या है पिटा M1 L1 T-2 force का हो गया नीचे है length length के लिए L L1 रेडियस रेडियस के लिए भी L1 तो यहां से आ गया M1 L-1 T-2 solve करेंगे जब इसको यह आएगा तो left hand side और right hand side दोनों का dimensional formula क्या आ गया बिल्कुल same है बेटा तो यहां से कह सकते हो this equation is correct according to dimensional analysis ओके next देखिएगा next question की हम बात करते हैं इसी के अंदर next question है हमारा question number third question number third यह dimensional formula का यूज बढ़ रहे हैं बेटा जिसमें हम check करते हैं कि क्या को equation जो हमारी आएगी फिर इसमें जितने भी formula आएगे क्या वो formula सही होंगे नहीं होंगे dimensional formula क्या coding तो वही चैक करने हैं यह equation तो आप सभी जानती होंगे e is equals to mc square e क्या है यहां पर energy क्या है यहां पर मास क्या है से वेलोस्टी ओफ लाइट या किसी की भी वेलोस्टी ओफ लाइट वेलोस्टी होती है तो energy का left hand side लेकर चल रहे है dimensional formula of energy energy का क्या होता है बताया था आपको M1 L2 T minus 2 right hand side की बात करते है dimensional formula of M C square तो देखो बीटा M का क्या होता है M1 लिखेंगे एंग बीज़े C का क्या होता है velocity velocity का होता है L1 T minus 1 square है तो square लिखेंगे साथ में तो यहां से क्या जाएगा M1 L2 T minus 2 देखें left hand side और right hand side का dimensional formula बीटा तो नों सेम है तो यानि कि यह equation में बिल्कुल correct है आप देखेंगा द्यान से next करते हैं fourth question पहला use आज हम पढ़ रहे है बीटा आज हम दो application पढ़ेंगे इसकी dimension analysis की ठीक है बागी बची उही next lecture के अंदर हम पढ़ेंगे तो इसका question number fourth यहां पर आपने बेटा आपके सामने equation दे रखी है equation लिख देता हूं मैं जयान दीजेगा H R rho G by 2T cos theta जयान दीजे मेरे बात पे यह equation दी हुई है बिटा आपको बता देता हूं मैं यहां पर S तो है height ओके R क्या है बिटा radius ठीक है हो क्या है density अभी यह चीजे आपने कहीं बिटा density जी इन सब जीजों के बारे आप बहुत कम बच्चे हैं जो जानते होंगे लेकिन थोड़ी देर के लिए इसाफ से समझ के चलिएगा ठीक है यह साही चीजे बिटा जो आप फिजिक्स पड़ोगे नेक्स आती जाएगी तो आज सिरफ यह आपने समझना है ज्यादा कुछ इंबे प्रेसर नहीं लेना है देखिए जी क्या है एक्सलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानि कि साफ से एक्सलरेशन ही होता है ग्रेविटी के बिज़े से जो एक्सलरेशन होता है उसको एक्सलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलते है ती यहाँ पर जो है वो टैंसन है यानि कि सर्फेस टैंसन सर्फेस टैंस इसका अब देखेगा राइट रेडियस तो रेडियस के लिए हमेशा लेंद की लेके चलते हैं रोग क्या है डेंस्टी डेंस्टी होती है मास अपन में वोल्यूम आपको करवाया भी था मैंने यह तो मास के लिए M1 वोल्यूम के लिए एल क्यूब तो क्या हो गया M1 एल माइनस थ्री तो रखें यहां पर M1 एल माइनस थ्री ओके जी क्या है बिटा एक्सलेरेशन एक्सलिशन का डाइमेसर फर्मूला होता है L1 T-2 नीचे टू एक कोzk. इसका डाम साहट नहीं होता है. यहां कि एक सावश करते हो एंगल आएंगल डाइमेसल लेस्टा इसको देको क्या आएगा M से मोल्यूम क्याईंचन और यहां से L1 L1 तो यहां पर बचेगा उपर M तो बचेगा नहीं क्योंकि निच्छे एक M उपर एक M तो जेम जीरो हो गया L की पावर माइनस 3 और यहां से एक L यह रहा एक L यह रहा तो L की पावर माइनस 1 बचेगी T स्केर से T स्केर कैंसे यह कुंद से विच ऊक सबस्कों में यह पूंति यह सब्सक्राइबS दॉटा आयगि-ली ही हैं कि प्रेक्ट फोर्मूला मैं तो आक एक ड्यूटर इस चीज को में ड्रेशन स्पार्मूला जाएगा नकि नहीं उपदिख्षक्रिया जाएगा तो यानि कि मैं यह कह सकता हूं कि H की जो equation है वो 2T cos theta upon r rho g यह होगी ना कि यह वाड़ equation क्या समझें आप लोग 2T cos theta upon r rho g यह अगर equation लेके चलोगे तो फिर left hand side right hand side के dimension formula सेम आएंगे तो correct equation आपकी यह हो यह पर यहीं चेक करने के लिए पहली अप्लिकेशन थी बिटा dimensional formula की तो आप लोगों काई थिक समझ में आई होगी ज्यान दीजेगा आगे हां तो बच्चो second जो application है यहां से second application की बात करेंगे तो second use क्या है dimensional formula का कहता है कि किसी भी physical quantity का हम formula पता कर सकते हैं जब हम उसके factors के बारे में जानते हैं कि वो किन किन बातों के ओपर depend करता है फोर एक्जाम्पल एक question निक्ताओं बेटा में ध्यान दीजेगा question number फस्ट हम बात करने हैं हमने यहां से निकारना है कि energy energy of a energy of a particle एक इसीपल हार्मोनिक मोशन जब हमने एक पार्टिकल के energy निकारनी यह जो simple हार्मोनिक मोशन से वेव की तरह जो में होते हैं ऐसे एक पार्टिकल चल रहा है मान लीजिए आप पत्र मारता था पत्र का पारटिकल ऐसे चल रहा है, सोरी, पत्र की नहीं, पारटिकल्स के पास एनरटी है इस मतानी है, Humpt entitled and एगुलर वैलोस्टी ये कह रहे है कि जब हमारी एनरजी मास के उपड़ एंप्लीट्यूड के उपर और एंगुलर वैलोस्टी के उपड़ दिपेंड कर रही हो तुछ पालिटिकल के पास कितनी एनरजी होती उसका फॉर्मुला पता करना वेटा यहीं इसकी एक्वेशन की- सबसे पहले कि मास के ऊपर डिपैंड करती है डाइटली परपोस्टनल यानिक एनरजी इस डिपैंड और मास की कितनी पावर है देखो पिटा फ्रीजिक्स के अंदर पावर का पावर का बहुत इंपोर्टेंट वोल होता है तो यहां से इसकी पावर कितनी है नहीं पता दो एकस माल लेखते हैं तो इसकी पावर हम जड़ माल लेते हैं वहाँ इन तीनों पर कोई घटा लिखेंगे तो और उमेगा की पावर जड़ि इसको ओमेंगा बोलते हैं बटा यहां से यह एक्विशन आगे बट हमें अभी यह नहीं पता कि यह कि आपके पास X की वैलू कितनी है Y की जड़ की वैलू कितनी है यह तो पतल लग कि एनरजी का यहां से आज जाएगा यहां से यह चैनल लेंगा इदर का डाइशन फॉर्मुला और दोनों सेम होगे यहां पिछ पता चुके principle of homogeneity में तो देखिए बिटा energy का dimensional formula ये के जो constant हमने लिया है अपनी तरफ से लगाया है बिटा इसका कोई dimensional formula नहीं होता है इसको लटाड़ो M का dimensional formula M1 और उसकी power X A का dimensional formula L1 और उसकी power Y omega का dimensional formula T-1 और उसकी power Z ये हो गए बिटा आप देखिएगा मेरी बात को समझेगा द्यान से द्यान से समझेगा इस बात को देखिए बिटा इधर तो आ गया M1 L2 T-2 left hand side में M की power X हो गई इस X को अंगर multiply करेंगे L की power Y हो गई और T की power minus Z हो गई ये होगी बिटा खिलियर ये चीज आपको तो एक काम करेंगे आप देखो M की power X हो इधर M की power 1 है तो देखो पिटा जब भी आपके पास base same होता है तो power D equal होती है अगर बीच में equal का sign है तो यहां से X की value कितनी हो जाएगी 1 ऐसे ही Y L की power Y और L की power 2 तो Y की value हो जाएगी 2 और Z minus Z T की power और T की power minus 2 तो यहां से X की value हो जाएगी 2 तो पिटा यहां से X की value आ गई 1 तो इसमें यहां पर उठाके रख दीजिए सारी value तो यह क्या formula क्या आ जाएगा कि M की power 1 A की power 2 और ओमेगा की power बिटा आई आपकी 2 तो यह होता है simple harmonic motion में particle की energy का formula बिटा और इसको निकालने के लिए हमने use किया dimensional formula का use ओके एक question और समझेगा इसी के ओपर है based यहां दीजिएगा second question की बात करते हैं बिटा हम second application का second question जो आपको help करेगा समझने में कि dimensional formula का use क्या क्या काम करता है question है बिटा मैं लिग देता हूँ find the expression for find the expression for force on a falling स्पेरिकल स्पेरिकल ओब्जेक्ट स्पेरिकल ओब्जेक्ट ओफ राडियस radius r in a fluid question मैं आपको समझाऊँगा कि क्या question है ये in a fluid with viscosity ita इसको ita बोलते है ita viscosity कोफी सेंट बोलते हैं विसकोस्टी कोफी सेंट लिखना ऐसे यह आपके पास दे रखाए गिवन है बिटा with speed with speed V जिसको हम terminal velocity V बोलते है with speed V जिसको हम terminal velocity बोलते हैं यह कहरा है देखो द्याद समझे मालों पानी के बाल्टी बरी होई है बेटा उसके उपर आप उस पानी बाल्टी में बोल गेरते हो तो बोल जैसे ही पानी मेंटर करती दीर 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 मालों नीचे पानी की नीचे जाने लग रही है तो कहता है कि जब भी कोई स्पैरिकल अब्जेक्ट जब पानी के अंदर डालते हो तो पानी के उपर लगने वाड़े सोरी बोल के उपर लगने वाड़े फोर्स पानी के अंदर जाती है तो दीर देर जाती नीचे तो यानिकि बोल को अपर फोर्स लग रहा है तो उस फोर्स की इक्वेशन आप लोगों ने बातानी है और फोर्स जो है रीडियस पे कोफिशेंट और विसकोस्टी पे और टर्मीनल वैलोस्टी तीच जो पर डिपैंड क फोर्स इस डिपेंड ओन पीटा टर्मिनल वेलोस्ती जिसकी पावर हम जड़ माल लेते हैं तो इन तीनों को रखेंगे तो क्या जाएगा इखटी करके लिखेंगे तो फोर्स इन तीन चीजों से मिलके बनता है जैने कि फोर्स का फॉर्मुला आपका यहां से हम कह सकते यह हो के डाइमेस्ल और स्गतार रेडियस के लिए उसकी पावर एक्स है को फीशेंट विस्कोस्टी की बाद हम कर लेते हैं मैं आप आप नई चीज समझदे होंगे यहां से कोफिसेंट विस्कोस्टी की का डाइमेसल फोर्मुला क्या होगा तो आपको डिःता हूं को पुपिस डेल्टा जै ऐसा कुछ आएगा बेटा आपका फॉर्मुला ठीक है यहां से कोफिशेंट और विस्कोस्टी का फॉर्मुली कारना इसको डेल्टा जट को इदर लियाओ यह दोनों चीज़े जो है मल्टिप्राइम इदर आएगी तो यहां से इसका डाइमेसर फॉर्मुला निकारते हैं इसका डाइमेसर फॉर्मुला कोफिशेंट विस्कोस्टी बताना फोर्स का हो जाएगा एंवन एलवन टी माइनस टू डेल्टा जड़ होता है बिटा यहां से देखिए बिटा यहां पर दो एल है उपर नीचे तीन है तो एक एल की पावर माइनस बचेगी यह तो बिटा एक कोफिशेंट विस्कोस्टी का डाइमेसर फॉर्मुला आ जाएगा हमारे पास यहां से अच्छा कुछ पस्तु यह नहीं गया यह फिर से चैक कर ले है तो पर टी माइनस वन और बचेगा यहां दीजिएगा टी माइनस वन और बचेगा तो यह टाइमेसर फॉर्मुला हो जाएगा कोफिशेंट विस्कोस्टी का तो देखो मैं इसको साफ कर देता हूं आप उतारना जाते हैं तो उतार लीजी इसको वीडियो को पॉस करके तो देखिएगा तो फिटा हम बने कोफिशेंट को विसकोस्टी की तो कोफिशेंट कोफिशेंगरी का डाइमिल एम वन फीडियो पर में इसकी सिके पावड है वाईव M1 L1 T-2 देखी पीटा M की पावर 1 है और जिसकी पावर Y है तो M की पावर Y लिख ले ओके L की पावर यहाँ पर X L की पावर यहाँ पर minus Y अंदर आएगा तो और L की पावर यहाँ पर Z तो क्या होगी देखो L की पावर यह सब बेस सेम है तो पावर जुड़ जाती है पीटा multiply में होतो L की पावर X यहाँ पर minus Y आएगी चलिए एक काम करते हैं पहले हैं आपके इसको solve कर लेता अची तरह से M की पावर अंदर लो Y T की पावर minus Y L की पावर अंदर link multiply करेंगे Z और T minus Z देखिए पीटा भी आज़े M1 L1 T minus 2 तो पीटा यहाँ पर आपके पास क्या जाएगा देखान दीजिए M की पावर Y L की पावर X L की पावर minus Y L की पावर जड़ तो L की पावर क्या होगी X minus Y पलस जड़ ज़ड़ जाती पीटा पावर ओके T की पावर minus Y minus Z तो यह आगया पीटा अब देखिए दोनों साइड यह बेस सेम है रिकोल का साइन है तो पावर भी सेम होगी देखो M की पावर Y M की पावर 1 तो Y की पावर आगी 1 यहाँ से यह रगा दो T की पावर देखो minus Y minus Z यहाँ से यहाँ से जड़ की वैलू रखो और Y की वैलू भी 1 रखो तो पीटा यहाँ से यह दोनों प्लस माइनस कैंसील तो X की वैलू भी आगी 1 तो यहाँ से जो हमारा फोर्मुला बढ़ देया वो बढ़ देया F EG कोस्ट 2K X की वैलू आई थी पीटा 1 तो R1 Y के वैलू बढ़ आई तो 1 रखी यहाँ पर और V जड़ के वैलू की वैलू बढ़ आई है तो यह पीटा आपके पास आगया Actual formula of force on a falling spherical object in a fluid तो यह थी पीटा 2 application next application हम discuss करेंगे next lecture के अदर तब तक के लिए all the best and thank you